नमस्कार दोस्तों, my kisan dost चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हूं आपका किसान दोस्त यश जाट। और दोस्तों, मैं कुछ कृषि यंत्र खरीदने के लिए सुदर्शन इंडस्ट्रीज जो कि उज्जैन में है और कृषि दर्शन के नाम से अपने यंत्र बनाते हैं, तो वहां मैं कुछ यंत्र खरीदने के लिए आया हुआ था। तो मुझे यहां पर Fertilizer Sprayer यंत्र देखने को मिला, जिसकी कीमत मैंने पूछी तो काफ़ी कम मुझे लगी। तो मैंने सोचा क्यों ना इसको सभी किसान भाइयों के साथ शेयर किया जाए, उन्हें भी बताया जाए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस उर्वरक छिड़कने वाले यंत्र के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जो भाई नए हैं या पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, वो प्लीज़ हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले, साथ ही पास आए घंटी के निशान को दबा दे, ताकि जब भी हम यहाँ खेती बाड़ी और किसानों से जुड़ी जानकारी डालें तो उसकी सूचना आपको मिल पाए और आप हमारे वीडियो देख पाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस Fertilizer Sprayer यंत्र के बारे में जानकारी। दोस्तों, इस यंत्र की सहायता से आप जितने भी गोल दाने वाले जो फर्टिलाइज़र होते हैं, जैसे यूरिया हो गया, डी ए पी हो गया, उन्हें अपने खेतों में बिखेरने के लिए इस यंत्र का उपयोग कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, इसके अंदर जो गोल दाने वाले बीज होते हैं, जिन्हें खेत में बिखेर के बोने की ज़रूरत होती है, तो वो भी इस यंत्र की सहायता से आप बिखेर सकते हैं। दोस्तों, इस यंत्र की से ये रहता है कि इसमें जो उर्वरक आप बिखेरते हो वो एक समान रूप से खेत में गिरता है। इसके अलावा दोस्तों, इसमें 10 से 15 फीट तक बताते हैं कि 10 से 15 फीट तक आप अपने खेत में एक समान उर्वरक इस यंत्र की सहायता से बिखेर सकते हैं। तो दोस्तों, हम पहले इसे सब तरफ से देख लेते हैं कि ये किस तरीके से काम करता है, क्या इसके अंदर लगा हुआ है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं इसके ऊपर, तो ऊपर से ये पूरा खाली है दोस्तों, और इसके अंदर दोस्तों उर्वरक डाला जाता है और जो भी आपका उर्वरक है, यूरिया वगैरह इस डिब्बे के अंदर भर दिया जाता है। 10 से 15 किलो तक इसके अंदर उर्वरक भरा जाता है। बाद में दोस्तों, नीचे की तरफ इसके एक छोटा सा छेद बना हुआ है इस डिब्बे के नीचे, तो वो उसके अंदर से उर्वरक नीचे की तरफ गिरता है। साइड में दोस्तों इसके एक प्लेट टाइप के बटन दे रखा है, जिसे हम कम ज़्यादा करते हैं तो उर्वरक जो होता है वो कम ज़्यादा नीचे की तरफ आता है, उसकी कम ज़्यादा मात्रा आप कर सकते हैं। दोस्तों, नीचे की तरफ हम देखते हैं तो एक चक्रा बना हुआ रेड कलर का जो आपको चक्रा दिखाई दे रहा है, ऊपर से डिब्बे में से जो उर्वरक आता है उस चक्रे के ऊपर गिरता है। और दोस्तों, साइड में इसके एक हैंडल बना हुआ है, उस हैंडल को घुमाने से वो चक्रा घूमता है और चक्रे द्वारा आपके पूरा जो फर्टिलाइज़र है उसका छिड़काव होता है। साथ ही दोस्तों, इस यंत्र के साइड में दो बेल्ट लगे हुए हैं। बेल्ट काफ़ी अच्छी क्वालिटी के मुझे लग रहे हैं और इसके माध्यम से आप इसे कंधे और कमर पर लटका कर जो फर्टिलाइज़र स्प्रे का काम है वो आप आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, इस यंत्र से खास करके जो गोल दाने वाले जो फर्टिलाइज़र है वो अच्छे से स्प्रे हो सकते हैं। साथ ही दोस्तों, मैंने इसका उपयोग नहीं किया है तो मैंने इसके रिजल्ट के बारे में आपको नहीं बता पाऊँगा, लेकिन जो भी किसान भाई इस वीडियो को देख रहे हैं या फिर इस प्रकार के यंत्र का उपयोग करते हैं वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये किसानों के लिए कितना लाभकारी है, कितना इससे फ़ायदा हो सकता है। और दोस्तों, मैं यहाँ इसकी कीमत बताना भूल गया। इसकी जो कीमत है दोस्तों वो मात्र एक हज़ार रुपये की कीमत है। और ये यंत्र आपके जो लोकल में जितने भी स्प्रे पंप रखते हैं उनके वहाँ आसानी से मिल जाएगा। और वहाँ ना मिले तो कृषि दर्शन वाले के नंबर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो आप इसके बारे में अधिक जानकारी वहाँ से भी ले सकते हैं। दोस्तों, इस यंत्र के बारे में जो भी जानकारी मुझे मिल पाई वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश की। और दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आज का यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए। आप जब भी लाइक करते हैं मेरा हौसला बढ़ता है और मैं अच्छे से अच्छे वीडियो लाने की कोशिश करता रहता हूं। साथ ही दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अन्य किसान भाइयों तक शेयर ज़रूर करें। और इस वीडियो से जुड़े अगर आपके कोई सवाल हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, जल्द मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।